Hello friends, welcome to Apex Study Zone. Don't feel alone, let's join Apex Study Zone. Friends, हमारा नाम है केशव पांडे और ये है Class 10 NCERT mathematics के चैप्टर नंबर 2 बहुपद यानी कि Polynomials का पार्ट 6 वीडियो। इसके पहले हमने बहुपद पर 5 और पार्ट अपलोड किए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो जाकर हमारे चैनल पर आप उसको देख सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं ताकि हमारे आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें और आपसे हमारी कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Exercise 2.3 के लिए ज़रूरी कॉन्सेप्ट। और कॉन्सेप्ट सीखने से पहले हमको पहले एक क्वेश्चन करना पड़ेगा। इस क्वेश्चन को पहले हम लोग सॉल्व करेंगे और इस क्वेश्चन की मदद से फिर हम लोग कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ेंगे। तो एग्जाम्पल नंबर 7 है, इसमें दिया हुआ है कि इस बहुपद को इस बहुपद से भाग दीजिए। जिस बहुपद को भाग देना है इसको हम लोग बोलते हैं भाज्य, और जिससे हमको भाग देना है उसको हम लोग बोलते हैं भाजक। ये आपको मालूम होना चाहिए, पहले चैप्टर में हमने आपको ये बताया भी था। तो देखिए, अब भाग देने के लिए भाज्य को हम लोग यहाँ पर लिखते हैं, तो भाज्य को लिख लीजिए और लिखते समय ये ध्यान रखिएगा कि पावर घटते क्रम में होना चाहिए। जो चर की घात हो, चर की घात हमेशा घटते क्रम में होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, ये घटते क्रम में पहले से लिखा हुआ है 3 2, यहाँ पर 1, यहाँ पर 0। तो इसको लिख दीजिए three x cube plus x square plus two x plus five. और ऐसे ही भाजक को यहाँ पर लिख दीजिए, और भाजक को लिखते समय भी जो चर की घात है उसको घटते क्रम में लिखना है। तो पहले हम लोग लिखेंगे एक्स स्क्वायर, यहाँ पर सबसे बड़ा घात है 2, तो लिखेंगे एक्स स्क्वायर, उसके बाद प्लस, उसके बाद लिखेंगे टू एक्स, इसकी घात 1 है, उसकी घात 0 है, तो यहाँ पर लिखेंगे टू एक्स, उसके बाद 1। अब इसके बाद भाग देने के लिए क्या करना होता है, भाज्य के पहले टर्म को देखिए और अपने भाजक के पहले टर्म को देखिए। फिर इसके बाद भाज्य के पहले टर्म को भाजक के पहले टर्म से डिवाइड कर दीजिए। ठीक है, तो डिवाइड करने से क्या मिलेगा, इसमें 2 घात है, इसमें 3 घात है, तो 2 घात इसमें से गायब हो जाएगा, कैंसिल होने के बाद बचेगा 1 घात, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री एक्स। इसका मतलब है कि यहाँ पर भागफल में हमको थ्री एक्स लिखना है, यानी कि थ्री एक्स से इसको भाग देना है। अब थ्री एक्स से भाग देते समय हम लोग क्या करेंगे कि थ्री एक्स का गुणा सब में करना पड़ता है। ठीक है, थ्री एक्स का गुणा सब में करेंगे, तो थ्री एक्स का एक्स स्क्वायर में गुणा करेंगे तो आएगा थ्री एक्स क्यूब। ठीक है, अब थ्री एक्स का टू एक्स में गुणा करेंगे तो हो जाएगा तीन दूना छः और x का x में होगा तो x square, six x square और वन का थ्री एक्स में होगा तो आएगा थ्री एक्स। जो भी सेम घात वाले पद हों उनको ऊपर नीचे लिख लेंगे, यानी कि यहाँ पर दो घात वाला है तो इसके नीचे दो घात वाला लिखे हैं, यहाँ पर एक घात वाला है तो इसके नीचे एक घात वाला, इससे आपको सुविधा रहेगी। फिर इसके बाद घटाते हैं, घटाने से यहाँ पर जानते होंगे यहाँ पर चिन्ह बदल जाता है, तो यहाँ पे ये प्लस में है तो माइनस हो जाएगा, ये भी प्लस में है तो माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा। अब ये प्लस में थ्री एक्स क्यूब है, ये माइनस में थ्री एक्स क्यूब है तो ये कैंसिल हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए अब इसको हम लोग माइनस समझेंगे, प्लस नहीं समझेंगे, तो ये माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर यहाँ पर एक्स स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा माइनस फाइव एक्स स्क्वायर। और ऐसे यहाँ पे प्लस टू एक्स और माइनस थ्री एक्स है तो यहाँ पे आ जाएगा minus x, minus three plus two होता है माइनस वन यानी माइनस एक्स, और यहाँ पर फाइव बचा हुआ है तो फाइव को भी लिख लीजिए। फिर इसके बाद सेम वही काम करेंगे, इसका पहला टर्म देखिए और इसका पहला टर्म देखिए, इसके पहले टर्म को यहाँ पर लिख लीजिए माइनस फाइव एक्स स्क्वायर और इसको डिवाइड करना है एक्स स्क्वायर से। एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो x square x square cancel हो गया तो आएगा माइनस फाइव, यानी कि भागफल का अगला पद होगा माइनस फाइव। तो यहाँ पे लिखिए माइनस फाइव। अब माइनस फाइव का गुणा भाजक के हर एक पद में करना पड़ेगा, तो माइनस फाइव का गुणा करिए तो आएगा माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, और टू एक्स में माइनस फाइव का करेंगे तो आएगा पाँच दूना दस हो जाएगा माइनस दस एक्स, और माइनस फाइव का वन में करेंगे तो माइनस फाइव। देखिए अब फिर से घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएगा, ये माइनस में है तो प्लस हो जाएगा, ये भी माइनस है तो प्लस में हो जाएगा, ये भी माइनस में है तो प्लस में हो जाएगा। और ये हो गया minus five x square plus five x square cancel हो गया, और ये अब प्लस टेन एक्स है और ये माइनस एक्स है तो जोड़ने से आएगा नाइन एक्स, और यहाँ पे हो जाएगा प्लस फाइव और प्लस फाइव मिलके प्लस टेन। ओके, अब यहाँ पर गौर कीजिए कि जो भी बहुपद यहाँ पर आया है इसकी घात है एक। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर जो भी चर है उसमें मैक्सिमम घात एक है, तो इस बहुपद की घात है एक, और जो हमारा भाजक था इस बहुपद की घात है दो। तो जब भी भाग देते समय कुछ ऐसा बहुपद आ जाए जिसकी घात भाजक के घात से कम हो तो वहीं पर भाग देना बंद कर देते हैं। यहाँ पर घात एक है, यहाँ पे घात दो है, तो इसके आगे हम लोग भाग नहीं दे सकते, तो जो कुछ भी बचा हुआ है ये हो जाएगा शेषफल। ओके, ये हो जाएगा शेषफल और ये हो जाएगा हमारा भागफल, ये है हमारा भागफल। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर पंद्रह है और पंद्रह को हम लोग को दो से डिवाइड करना है तो कितना आएगा, दो सते चौदह, तो यहाँ पे कितना बचेगा एक।
जैसे संख्याओं में होता है कि यहाँ पर कोई ऐसी संख्या आ जाए जो कि हमारे भाजक से छोटी हो तो वहाँ पर भाग देना बंद कर देते हैं और उसी को बोल देते हैं ये शेषफल है। इसी तरह से बहुपदों में तब तक भाग देते हैं जब तक कि जो बहुपद हो उसकी घात भाजक के घात से कम ना हो जाए, या फिर कभी-कभी नंबर्स में ऐसा भी होता है कि पूरा पूरा नंबर कट भी जाता है, दो सते चौदह पूरा पूरा कट गया, जीरो आ गया। इसी तरह से बहुपदों में भी तब तक भाग देते हैं जब तक कि या तो शेषफल जीरो आ जाए या फिर जो भी बहुपद आ रहा है उसकी घात भाजक के घात से कम ना हो जाए। यानी कि या तो शेषफल, शेषफल जीरो हो सकता है या जो भी शेषफल होगा शेषफल की घात हमेशा भाजक के घात से छोटी होगी, हमेशा भाजक के घात से छोटी होगी। तो हमारा टॉपिक है बहुपदों के लिए विभाजन एल्गोरिदम, यानी कि डिवीजन एल्गोरिदम फॉर पॉलिनोमियल्स। तो चैप्टर वन में हमने पूर्णांकों के लिए विभाजन एल्गोरिदम सीखा था। सेम उसी तरह का कॉन्सेप्ट बहुपदों के लिए भी लागू होता है। देखिए, हमने चैप्टर वन में आपको पूर्णांकों के लिए जब विभाजन एल्गोरिदम बताया था तो हमने आपको बताया था कि एल्गोरिदम का मतलब क्या होता है। एल्गोरिदम का मतलब होता है कि किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो कुछ भी स्टेप फॉलो किया जाता है उसी को हम लोग बोलते हैं एल्गोरिदम। तो एक बार रिकॉल करते हैं कि पूर्णांकों के लिए विभाजन एल्गोरिदम का कॉन्सेप्ट क्या था। तो मान लीजिए एक संख्या है पंद्रह और इसको दो से भाग देनी है तो कितना आएगा, दो सते चौदह और यहाँ पर बचेगा एक। तो अगर दो का गुणा सात में कर दिया जाए, दो का गुणा सात में कर दिया जाए और एक जोड़ दिया जाए तो क्या मिलेगा, दो सते चौदह प्लस एक क्या मिलेगा, ये मिल जाएगा पंद्रह। ओके, तो कॉन्सेप्ट क्या था हमारा पूर्णांकों के लिए विभाजन एल्गोरिदम का? कॉन्सेप्ट ये था कि अगर इसको हम लोग बोल दें भाज्य, इसको हम लोग बोलते भी हैं, ये भाज्य ही है, और इसको बोलते हैं भाजक, इसको बोलते हैं भागफल और इसको बोलते हैं शेषफल। तो हमने सीखा था कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल होता है। देख भी सकते हैं भाजक का गुणा भागफल में हुआ है और फिर उसके बाद शेषफल को जोड़ा गया है तो ये भाज्य मिल रहा है। तो हमने पढ़ा था कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल।
देखिए भाज्य यहाँ पर पंद्रह और यहाँ पे भाजक कितना है टू और भागफल है यहाँ पे सेवन, शेषफल यहाँ पे है एक, तो दो सते चौदह, चौदह और एक पंद्रह, ये लागू होता है। तो यही कॉन्सेप्ट सेम विभाजन एल्गोरिदम में भी लागू होता है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है यदि px और gx कोई दो बहुपद हैं जहां gx is not equal to zero, तो हम बहुपद qx और rx ऐसे प्राप्त कर सकते हैं कि px बराबर gx into q x plus r x. तो इन सब का मतलब यही है कि भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। यहाँ पर जो px है वो भाज्य को रिप्रेजेंट कर रहा है और यहाँ पर जो gx है वो भाजक को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पर जो qx है वो भागफल को रिप्रेजेंट कर रहा है और जो यहाँ पे rx है वो शेषफल को रिप्रेजेंट कर रहा है। और यहाँ पे लिखा हुआ है g x is not equal to zero, इसका मतलब भी आप समझ सकते हैं जी एक्स यहाँ पर क्या है, जी एक्स यहाँ पर भाजक है, तो भाजक कभी भी जीरो नहीं हो सकता, जीरो से हम लोग किसी भी संख्या को भाग नहीं दे सकते। और अभी हमने आपको बताया था कि आर एक्स यानी कि शेषफल क्या क्या हो सकता है, शेषफल या तो जीरो होगा या फिर शेषफल की जो घात होगी वो जी एक्स यानी कि भाजक के घात से हमेशा कम होगी। तो अभी हमने एग्जाम्पल नंबर सेवन सॉल्व किया था, तो इस पर हम लोग अपने कॉन्सेप्ट को चेक करते हैं कि हमारा कॉन्सेप्ट इस पर लागू होता है कि नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन में भाज्य था हमारा three x cube plus x square plus two x plus five, इसको हमने यहाँ पर लिख लिया है। भाजक था हमारा x square plus two x plus one और यहाँ पर भागफल मिला था हमें थ्री एक्स माइनस फाइव और यहाँ पर शेषफल मिला था नाइन एक्स प्लस टेन। तो इसको वेरीफाई करते हैं कि क्या यहाँ पर ये सही हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो देखिए राइट हैंड साइड से हम लोग सॉल्व करते हैं पहले, ठीक है। तो राइट हैंड साइड यहाँ पर है, राइट हैंड साइड यानी कि ये वाला पार्ट, भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। तो भाजक यहाँ पर कितना है हमारा, भाजक है x square plus two x plus one गुणे भागफल, भागफल हमारा है थ्री एक्स माइनस फाइव, तो भागफल हो जाएगा three x minus five plus शेषफल, शेषफल कितना है हमारा nine x plus ten, nine x plus ten. अब इसको हम लोग सॉल्व करके देखते हैं कि क्या इससे हमें भाज्य मिलता है या नहीं मिलता है। देखिए यहाँ पर गुणा करना है तो एक्स स्क्वायर को सेलेक्ट करते हैं पहले, एक्स स्क्वायर का गुणा करेंगे थ्री एक्स में तो हो जाएगा हमारा थ्री एक्स क्यूब, फिर एक्स स्क्वायर का माइनस फाइव में करेंगे तो माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, फिर टू एक्स का गुणा करेंगे थ्री एक्स में तो आएगा दो तीन छः एक्स स्क्वायर, टू एक्स का माइनस फाइव में करेंगे तो माइनस टेन एक्स, फिर वन का थ्री एक्स में करेंगे तो आएगा थ्री एक्स, फिर वन का माइनस फाइव में करेंगे तो आएगा माइनस फाइव, और यहाँ पर बचा हुआ है nine x plus ten. Okay, तो यहाँ पर देखिए अगला स्टेप में हो जाएगा three x cube स्क्वायर वाला पार्ट देखिए, यहाँ पर है सिक्स एक्स स्क्वायर, यहाँ पर है माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, तो इसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा वन एक्स स्क्वायर, यानी कि एक्स स्क्वायर केवल बचेगा, ठीक है। और एक्स वाला पार्ट देखिए, यहाँ पर प्लस नाइन एक्स है, यहाँ पर प्लस थ्री एक्स है, तो ये दोनों मिलके हो जाएगा बारह एक्स प्लस में प्लस बारह एक्स और माइनस टेन एक्स है पहले से, तो बारह एक्स में से टेन एक्स माइनस करेंगे तो हो जाएगा प्लस टू एक्स। और यहाँ पर देखिए दस में से पाँच को माइनस करेंगे तो आएगा प्लस फाइव। और यहाँ पर आप मिला सकते हैं कि जो कुछ भी हमारा रिजल्ट मिला हुआ है सेम वही भाज्य है। ओके, तो ये भाज्य के बराबर आ रहा है, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड के बराबर आ रहा है। तो इससे हमारा कॉन्सेप्ट वेरीफाई हो जाता है।